स्वागत आप सब का मेरी चैनल पर तो आज मैं बनाऊंगी पालक के कुरकूरे पकोडे तो चले बनाते हैं यह मैंने छोटी छोटी पालक ली है और दोकर रखी है पहले हम पकोडे का बेटर बना लेते हैं उसके लिए मैंने यह बड़ा कटोरा बेशन लिया है तो अब हम उसके अंदर छोटी कटोरी कंकी कुर्मा डाल देंगे उसके बाद छोटी कटोरी चावल का आटा और स्वाद अनुसार नमक और एक चमच लाल मिर्ज पाउडर और आखिर में एक चमच काली मिर्ज का पाउडर अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करकर पानी डाल कर मिक्स कर लेते हैं इस बेटर को आपको बहुत पतला नहीं बनाना है वन्ना पालक पर चिपकेगा नहीं अब हम कड़े में तेल गरम करने के लिए रख देते हैं तब हम पकोड़ों को तल लेते हैं अब हम अब हम कर दो इसलोग वाए जोड़ा को आपको पर तो अब हमारे पालक के पकोड़े हो गए तयार आप इससे बारिस के मौसम में गरम गरम खाएं अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और सेर करना और चेन को सब्सक्राइब जरूर करना